यूपी और उत्तराखंड की खबरों के लिए ABP GANGA को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
उधर कानपुर के छत्रपति शाहूजी विश्वविद्यालय में 8 महीने बाद पढ़ाई का सिलसिला शुरू हो गया। विश्वविद्यालय से संबद्ध 700 कॉलेजेस भी स्टूडेंट्स के लिए खुल गए।
व्यवस्था सही है, सब मास्क लगा के आए। पहली क्लास से जाके पता चलेगा कैसा चल रहा है क्लास का माहौल। वैसे ही अखबार में निकला था 50% लोगों को आना है, तो अभी जाके देखेंगे कितने किस हिसाब से बुलाएंगे, किस हिसाब से बैठाएंगे।
तो क्या लग रहा है, इतने लंबे वक्त के बाद आप आए तो कैसा महसूस कर रहे हैं पढ़ाई के लिए?
अच्छा लग रहा है, यूनिवर्सिटी से वैसे ही घर बैठे-बैठे बोर हो गए थे, अच्छा लग रहा है यहाँ पे आने के बाद।
रोल। किस क्लास के स्टूडेंट हैं और आप इतने दिन बाद कॉलेज खुला है, कैसा क्या महसूस कर रहे
मैं बीएससी सेकेंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। मेरा नाम ऋषि दुबे है। मैं बनारस का रहने वाला हूँ। यहाँ पे बहुत ही अच्छा माहौल है क्योंकि यहाँ पे सब कुछ बहुत ही सेफली हो रहा है।
हैं? जी।
अभी तक हम लोग 2 दिन से यहाँ पे हॉस्टल के चक्कर लगा रहे थे, तो उसमें भी हम लोग को बहुत सुविधा मिली। यहाँ पे रोकने की भी अच्छी व्यवस्था की गई।
8 महीने बाद आज कानपुर यूनिवर्सिटी में रौनक देखने को मिल रही है, क्योंकि कोरोना संक्रमण के चलते हुए लॉकडाउन के कारण जो यूनिवर्सिटी है वो बंद हो गई थी और यहाँ पे पढ़ाई जो है वो बंद कर दी गई थी। लेकिन 8 महीने बाद आज जो यूनिवर्सिटी है वहाँ पर जो शैक्षणिक कार्य है उसकी शुरुआत की गई है। कोविड प्रोटोकॉल को पालन करते हुए जो अगर बात कानपुर यूनिवर्सिटी की की जाए तो SJM university की बात की जाए तो यहाँ पर भी 50% कैपेसिटी के साथ आज यूनिवर्सिटी में जो शैक्षणिक कार्य है उसकी शुरुआत कर दी गई। सुबह से ही जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं और विश्वविद्यालय जो परिसर है यहाँ पर भी जो व्यवस्थाएं वो चाक चौबंद की गई हैं, सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। जो यहाँ पर सुरक्षाकर्मी हैं, होमगार्ड जो हैं वो तैनात किए गए हैं, जो लगातार यहाँ पर आने वाले लोगों को मास्क पहनने के लिए रोक रहे हैं और उनको हिदायत दे रहे हैं कि बिना मास्क के कोई भी यहाँ पर एंट्री नहीं करेगा। तो वहीं दूसरी ओर आप देखेंगे कि जो मेन गेट है वहाँ पर भी जो होमगार्ड लगे हुए हैं वो लगातार हर आने जाने वाले शख्स की थर्मल स्क्रीनिंग और उनका जो मास्क है उसको चेक करने का काम करते हैं। तो लगभग 8 महीने के लंबे वक्त के बाद आज यूनिवर्सिटी में रौनक जो है वो देखने को मिली है। जो आप देखेंगे कि जो भी गाड़ी आती है उनको रोक कर उनकी चेकिंग की जाती है और यहाँ पर थर्मल स्कैनिंग की जाती है। तो लगभग 8 महीने के बाद कानपुर यूनिवर्सिटी में भी रौनक जो है वो वापस आई है। हालांकि 50% क्लासेस जो हैं, स्टूडेंट जो हैं उनके साथ ही ये पढ़ाई जो है उसको शुरू की जा रही है और कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया जा रहा है। कानपुर यूनिवर्सिटी से संबंधित जितने स्कूल हैं, जितने कॉलेजेस हैं, वहाँ पर भी जो पढ़ाई है उसको भी शुरू किया जाए। तो साफ है कि एक लंबे वक्त के बाद अब एक बार फिर से पढ़ाई जो है वो यूनिवर्सिटी में शुरुआत की जा चुकी है। वीडियो संकित के साथ प्रभात अवस्थी, ABP GANGA, कानपुर।
और वाराणसी में भी विश्वविद्यालय खुल गए हैं। विद्यार्थियों ने मास्क, सैनिटाइजर और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करके पढ़ाई शुरू कर दी है। आपको बताएं कि मार्च से विद्यालय बंद थे। अब कोविड गाइडलाइन का पालन कराने के साथ ही कॉलेज खोल दिए गए। हालांकि पहले दिन ज्यादा छात्र कॉलेज नहीं पहुंचे। कोरोना काल में खुले कॉलेज मार्च के बाद पहली बार खुले हैं।
वाराणसी में विश्वविद्यालय खुले हैं, उनसे संबद्ध कॉलेजेस खुले हैं। पहला दिन था, छात्र अभी कम संख्या में पहुंचे हैं। आप देख लीजिए, मास्क लगाए छात्र। कोविड गाइडलाइन का सभी को पालन करना होगा। वैसे 2 गज की दूरी तो दिखाई नहीं देती।